पब्लिक इंटरेस्ट में सबसे पहले आपकी थाली, आपकी जेब की बात करनी है। नए साल पर आपने कई रेजोल्यूशन लिए होंगे। बचत कैसे बढ़ेगी, सेविंग कितनी होनी चाहिए, घर की आर्थिक सेहत को कैसे सुधारेंगे, इस तरह की कई प्लानिंग की होंगी आपने। लेकिन इन सारी प्लानिंग के बीच आज से देश की रफ्तार को आगे बढ़ाने वाले हजारों ट्रकों के पहिए जाम हो गए हैं। जो ट्रक और जो उनके ड्राइवर सब्जियों से लेकर दूध, ब्रेड और तेल के टैंकर, ये तमाम चीजें आपके शहर में पहुंचाते हैं, वो सड़कों पर रुक गए हैं। जो बसें हजारों लाखों यात्रियों को रोजाना ढोती हैं, एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचाती हैं, उनके ड्राइवर भी हड़ताल में शामिल हो गए हैं, वो भी साल के पहले ही दिन। आप सोच रहे होंगे ऐसा क्यों किया? जवाब है एक कानून का विरोध। देश में नया हिट एंड रन कानून लागू हुआ है, लेकिन इसके प्रावधान काफी सख्त हैं। इसकी वजह से ट्रांसपोर्टर और ड्राइवर दोनों ही परेशान हैं, मगर टेंशन इन्होंने पब्लिक की भी बढ़ा दी है।
बड़ा आंदोलन करेंगे और गाड़ियां हम नहीं चलाने देंगे।
ये कानून तो बिल्कुल नहीं चाहिए सर।
एक ड्राइवर जो जगह जगह पे मार खाता है, जगह जगह पे उसकी बेइज्जती की जा रही।
इनके माँ बाप और इनकी बीवियां परेशान हो जाती घर पे मिलने के लिए। इनकी जन्म देने वाली माँ और बच्चों से पूछो क्या हालत होती है।
नए साल पर दीपक को अपने घर पडरौना जाना था। दीपक हरियाणा से गोरखपुर तक तो पहुंच गए, लेकिन गोरखपुर से पडरौना का सफर काफी भारी पड़ गया, क्योंकि साल के पहले ही दिन ड्राइवरों ने हड़ताल कर दी और बसों का चक्का जाम कर दिया।
सर सुबह हम सात बजे उतरे थे गोरखपुर, यहाँ पर आए तो यहाँ पर पता चला कि बस की हड़ताल चल रही है, तो सुबह से यहीं बैठे हम कि वाहन आएगा कोई इंतजाम होगा तब जाएंगे।
अब क्या करेंगे आप लोग?
सर अभी तो देख रहे हैं, वेट कर रहे हैं, गाड़ी मंगाए है घर से, वो आएगी तब जाएंगे।
हड़ताल से गोरखपुर में जो हाल है वैसा ही आगरा बस अड्डे पर भी रहा। सैकड़ों यात्री अपने सफर के लिए बस स्टैंड पहुंचे तो पता चला ड्राइवरों ने एक कानून के विरोध में ऑल India हड़ताल छेड़ रखी है, जिसके खिलाफ ड्राइवर हल्ला मचा रहे थे और बस अड्डों पर फंसे मुसाफिर झल्लाने लगे, परेशान होने लगे।
मुझे एटा जाना है, बारह बजे का खड़ा हुआ हूँ, दो घंटे का सफर है, ढाई घंटे यहीं हो गए मुझे। ऐसे कैसे जाएगा? सरकार के ये नए नए कानून लेके आती है, क्या है ये? जनता को परेशान करना और कुछ नहीं है।
राजीव जिस कानून का जिक्र कर रहे थे उसका नाम है हिट एंड रन एक्ट। इस कानून का मकसद है खासतौर पर हिट एंड रन केसेस पर अंकुश लगाना, लेकिन प्रावधान जानने के बाद ड्राइविंग करने वालों के कान खड़े हो गए हैं।
रूल बना दिया है कि दस साल की सजा, सात लाख रुपए एक्सीडेंट होने पे। मजदूर आदमी है, इतने पैसे नहीं मिलते, कहाँ से हम देंगे।
जब तक हमारे कानून ये वापस नहीं करोगे आप, तब तक हम गाड़ी नहीं चलाएंगे।
किसी कानून में अगर कोई खामी है तो सवाल उठाना वाजिब है, लेकिन सवाल की बजाय सीधे हड़ताल कर देना और उसमें फिर पब्लिक फंस जाए तो जाहिर सी बात है दिक्कत तो बड़े स्तर की है। ड्राइवरों ने एक तरफ अपनी बसों के इंजन बंद कर दिए हैं तो दूसरी तरफ वो बसें भी रुकवा दी हैं जिनमें मुसाफिर बैठे हुए थे या सफर कर रहे थे। बसों की आवाजाही ठप है। कड़ाके की सर्दी में खामियाजा मुसाफिर भुगत रहे हैं। चक्के ट्रकों के भी नहीं चल रहे, जिसके भरोसे पूरे देश का सप्लाई चेन है। टैंकर नहीं चले तो मध्य प्रदेश के कुछ शहरों में डीजल पेट्रोल का टोटा हो गया। बालाघाट के पेट्रोल पंपों पर तो तेल ही नहीं बचा, उसे भरवाने के लिए लोगों की कतार लग गई।
दो घंटे से खड़े हुए हैं, आज तक हमें पेट्रोल नहीं मिला।
पेट्रोल पंप गए थे, मोती नगर वाला गए थे, वाला गए थे, ये चार चौथा पेट्रोल पंप है, यहाँ लाइन लगे हैं तो पेट्रोल ही नहीं मिल पा रहा है।
ड्राइवरों की ये देशव्यापी हड़ताल तीन दिन तक चलेगी। आज हड़ताल का पहला दिन था और पहले ही दिन उज्जैन से लेकर जबलपुर तक कई पेट्रोल पंपों की टंकियों में डीजल पेट्रोल सूखने लगा है। अभी हड़ताल के दो दिन और बचे हैं। पेट्रोल डीजल से भरे टैंकर यूं ही खड़े रहे तो अंदाजा लगाइए दो दिन बाद हालात क्या होंगे।
सभी चाहते हैं कि अपनी गाड़ी में पेट्रोल फुल करवा के रखे, कुछ किसी की भी इमरजेंसी हो जाए या कुछ काम पड़ जाए तो सब गाड़ी में पेट्रोल होना चाहिए। इस कारण हमने भी फुल करवा के रखी।
सर्दी के चलते स्कूल कॉलेज बंद हैं और साल के पहले दिन बहुत से दफ्तर और बाजार भी, इसीलिए आपको हड़ताल के असर का शायद इतना अंदाजा ना हुआ हो, लेकिन देश भर के ट्रकों के तेवर बता रहे हैं और उनके ड्राइवरों के तेवर बता रहे हैं कि हिट एंड रन कानून में बदलाव नहीं हुआ तो ये आंदोलन लंबा खिंच सकता है। ऐसा क्या है हिट एंड रन कानून में, क्यों ड्राइवरों को इतना डर लग रहा है?
ठेले पर लदा मरीज बिहार के नालंदा में सरकारी अस्पताल पहुंचा। ऐसा नहीं कि नालंदा में पब्लिक ट्रांसपोर्ट की कोई कमी है, लेकिन मरीज को ठेले का सहारा इसलिए लेना पड़ा क्योंकि देश के कई हिस्सों की तरह बिहार में भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट का चक्का जाम था। एक्सीडेंट के बाद घायल को अस्पताल ले जाने के लिए जब कोई सवारी नहीं मिली तो ठेले पर लादकर ही घायल को अस्पताल पहुंचाया गया। खास बात यह कि हिट एंड रन केस के मामलों को रोकने के लिए ही सख्त कानून लाया गया है और ये घायल भी हिट एंड रन का ही शिकार है।
इनको दुकान जा रहा दुकान जा रहा था काम करने के लिए।
अच्छा।
और वहीं रास्ते ही में एक्सीडेंट कर।
चाय पी रहे थे, वहाँ पर मारा धक्का और बाद में बस हमारा ठेला पर जबरदस्ती से वहाँ पर लोड कर दिया सब पब्लिक लोग।
आज बस या सवारी गाड़ियां चल रही होती तो सड़क हादसे के शिकार को ऐसे अस्पताल लाने की नौबत नहीं आती, लेकिन इस आदमी को जिसने टक्कर मारी वो फरार हो गया। अब उसे दस साल जेल काटने की नौबत आ गई है, क्योंकि सड़कों पर ऐसी घटनाएं ना हों इसीलिए देश में हिट एंड रन कानून लागू हो चुका है। हिट एंड रन कानून सड़क हादसों पर लगाम लगाने के लिए है। खासतौर पर हिट एंड रन के मामलों पर रोक लगाई जा सके, इसमें हादसे की खबर दिए बिना फरार होने पर सख्त सजा का प्रावधान है। कानून को दो कैटेगरी में बांटा गया है। पहली श्रेणी में लापरवाही से ड्राइविंग करते हुए हादसा हुआ और मौत की वजह ड्राइवर है तो वो गैर इरादतन हत्या नहीं होगी। इसके लिए पांच साल तक की जेल और जुर्माने की सजा का प्रावधान है। दूसरी श्रेणी में ड्राइवर की लापरवाही से मौत और मौके से फरार होने पर इसमें आरोपी को पुलिस या मजिस्ट्रेट को खुद ही हादसे की जानकारी देनी होगी। अगर वो ऐसा नहीं करता है तो दस साल तक की सजा और सात लाख रुपए तक का भारी भरकम जुर्माना लगेगा।
अकस्मात तो किसी भी व्यक्ति से किसी भी स्थिति में हो सकता है। एक गाड़ी चलाता रहे एक व्यक्ति और रास्ते में कोई भी बेध्यान हुआ या कोई रश कर कर आ गया और अकस्मात हो गया। अकस्मात करने के बाद वो व्यक्ति स्वयं उसको पुलिस स्टेशन या तो हॉस्पिटल ले जाता है, तो इसके लिए कम सजा का प्रावधान किया है। और हिट एंड रन केस, मरता हुआ छोड़कर कोई भाग जाता है तो इसके लिए हमने दस साल की सजा का प्रावधान किया। और मैं मानता हूं कि इससे हिट एंड रन के केस में काफी कमी आएगी।
बस चालक हो या फिर ट्रक ड्राइवर, इसी सख्त प्रावधान से सब परेशान हैं, ये सोचकर कि सड़क पर गलती किसी की भी हो, गर्दन सिर्फ उसी की नपेगी जिसके हाथ में गाड़ी का स्टीयरिंग होगा।
हम सरकार से एक बार फिर अपील करते हैं कि इस मुद्दे को, गंभीर मुद्दे को, जो एक सीरियस इशू बनते जा रहा है देश के लिए, परिवहन उद्योग के लिए, चालकों के लिए, जल्द से जल्द इसमें संज्ञान लें और इसको सुलझाने की कोशिश जल्द करें कि ये बहुत देरी ना हो जाए।
सड़क हादसों पर फुल स्टॉप लगाना असंभव है। हादसे ना हो या कम से कम हो, इसकी कोशिश तो होनी ही चाहिए। हिट एंड रन कानून इसी कोशिश का हिस्सा है, लेकिन ड्राइवरों को इसका दोहरा डर है। एक्सीडेंट करके भागने पर दस साल की कैद और सात लाख रुपए तक का जुर्माना होगा। ड्राइवरों का तर्क है कि सड़क हादसे के वक्त लोग गुस्से में होते हैं, ऐसे मामलों में भीड़ हमेशा ड्राइवरों पर हमला कर देती है। ड्राइवर अगर मौके पर मदद करना चाहे भी तो भी उसे मारपीट का डर रहता है। ड्राइवरों का यह भी कहना है कि कोई जानबूझकर सड़क पर एक्सीडेंट नहीं करता, कोहरे और दूसरी वजहों से भी सड़क हादसे होते रहते हैं। यही वजह है कि ड्राइवर नए हिट एंड रन कानून की सजा से घबराए हुए हैं। कोई तो ड्राइविंग छोड़ने तक की बात करने लगा है, क्योंकि कहता है तनख्वाह दस, पंद्रह, बीस हजार रुपए होती है और जुर्माना सात लाख लगेगा तो भरेंगे कैसे?
हड़ताल इसलिए हुआ है, ये जो रोडवेज है हम चला रहे हैं, दस लाख जुर्माना और दस साल सजा, ये हमको बर्दाश्त नहीं।
ये नहीं बर्दाश्त,
लाइसेंस तोड़ के फेंक देंगे, गाड़ी चलाना बंद कर देंगे, चुप्पे घर में बैठेंगे, मजदूरी करेंगे। ये ड्राइवरी से क्या फायदा है साले को?
और क्या, बिल्कुल
ये मोदी, योगी और अमित शाह ने जो बनाया है वापस लिया जाए, बिल्कुल नहीं चलाएंगे मोटर।
बिल्कुल वापस लीजिए भाई,
फैमिलियां हैं वो क्या करेंगी? हम लोगों के बाद एक बताए, फर्ज कीजिए अपने जान में कोई भी ड्राइवर ये नहीं चाहता एक्सीडेंट हो या कोई जो है कोई घटना घटे, भाई दबे कोहरा हो या कुछ भी हो, घटना घट जाती है तो ड्राइवर कैसे जिम्मेदारी ले लेगा, ये हमको आप बता दीजिए।
कह रहे हैं कि उनको छोड़ने जाओ, जैसे कोई हादसा हो जाए तो मरीज को, जो पेशेंट हो उसको लेके जाओ अस्पताल छोड़ने। अगर हम लोग अस्पताल छोड़ने जाएंगे तो पब्लिक हमको लोग को मार डालती है, पीट डालती है, और वैसे भी हम लोग बदनाम हो जाते हैं।
ड्राइवरों की चिंता अपनी जगह है और ट्रांसपोर्टर्स की अपनी जगह, लेकिन हिट एंड रन कानून को लेकर जानकारों की राय बंटी हुई है।
बहुत ज़रूरी था कि ये कानून लाया जाए जिससे कि पुलिस को कोई ऑप्शन नहीं रहे, बल्कि उसे नॉन बेलेबल ऑफेंस ही लगाना पड़ेगा। और जब दस साल जैसी कड़क सज़ा का प्रावधान हो जाएगा तो नंबर वन, ये जो एक्सीडेंट करते हैं वो वहाँ से भागेंगे नहीं, वो पुलिस को इन्फॉर्म करेंगे, विक्टिम को हॉस्पिटल ले जाएंगे और साथ ही साथ जो है एक्सीडेंट के जो रेट है वो भी कम हो जाएगा। तो मुझे लगता है कि ये जो ट्रक ड्राइवर्स स्ट्राइक पे उतरे हैं, चक्का जाम कर रहे हैं, वो सही नहीं है, क्योंकि ये लोग बहुत ही नेग्लिजेंट रैश ड्राइविंग करते हैं। कितने एक्सीडेंट्स होते हैं जिसमें बस ड्राइवर्स बेस्ट के स्पेशली अगर आप देखिए मुंबई में तो कितने जो पॉट होल एक्सीडेंट्स होते हैं उसमें बेस्ट ड्राइवर ही जो है वो टू व्हीलर के ऊपर चढ़ जाता है। तो इसलिए जो है मुझे लगता है कि ये ड्राइवर्स जानते हैं कि ये तेज़ चलाते हैं, रैश चलाते हैं, जिससे कि यात्रियों को अपनी जान से हाथ धो देना पड़ता है। तो इसलिए सरकार को कड़ा रुख रखना चाहिए। ये जो स्ट्राइक कर रहे हैं इसके दबाव में नहीं आना चाहिए। मैं इस नए कड़क कानून को welcome करती हूँ।
आपने खरबूजे वाली कहावत तो सुनी होगी, चाकू खरबूजे पर गिरे या खरबूजा चाकू पर गिरे, दोनों ही सूरत में कटना खरबूजे को ही है। हिट एंड रन केस में भी जो कानून बना है उसको लेकर ड्राइवरों को शायद ऐसा ही लगता है कि मुसीबत उनके लिए ही है, मतलब एक्सीडेंट हुआ, गुनाहगार सिर्फ ड्राइवर ही होगा। ऐसा नहीं होता भाइयों, बिना गुनाह साबित हुए देश का कानून किसी को भी सजा नहीं देता। हाँ, नए कानून को लेकर कोई समस्या है तो ट्रांसपोर्टर्स को सरकार से बात करनी चाहिए। हड़ताल हर समस्या का समाधान नहीं है। आपका तो नुकसान हो ही रहा है, लेकिन देश का भी नुकसान हो रहा है, ये समझ लीजिए। आपको पता है दो हज़ार अठारह में जब ट्रांसपोर्टर्स की स्ट्राइक हुई थी तब कितना नुकसान हुआ था? तब देश को रोजाना बीस हजार करोड़ रुपए का नुकसान हुआ था। इसमें रोज चार हजार करोड़ का नुकसान अकेले ट्रांसपोर्टर सेक्टर को हुआ था। अब पांच साल में ट्रकों की तादाद भी बढ़ गई है। जाहिर सी बात है हड़ताल से नुकसान का जो पैमाना है वो भी बढ़ेगा। सड़क हादसों में भारत पूरी दुनिया में टॉप पर है। पूरे विश्व में अगर रोड एक्सीडेंट से सौ जानें जाती हैं तो उसमें से ग्यारह लोग भारत के होते हैं। हादसे रोकने के लिए कानून पहले भी था, फिर हर साल एक्सीडेंट का ग्राफ बढ़ता क्यों रहता है? ट्रैफिक नियमों और स्पीड लिमिट को लोग ठेंगा दिखाते हैं, उसकी पालना नहीं करते। रॉन्ग साइड ड्राइविंग अपनी शान समझा जाता है, शॉर्टकट लेना है। हम नोएडा में रहते हैं, मैंने देखा यहाँ हाईवे पे ही रॉन्ग साइड आ रहे होते हैं, हमें रोज कोई ना कोई मिल जाता है। इसलिए ज़रूरत थी कानून को और सख्त करने की। सख्त हो गया कानून, सड़कों पर लोग कानून का पालन करेंगे, उससे डरेंगे, सावधानी बरतेंगे, सावधानी से ड्राइविंग करेंगे तो हादसे यकीनन कम होंगे।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए।
और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए ABP लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।